दोस्तों सिधार शुकला के लिए इस वीडियो को एक लाइक जरूर करें। तब ही अस्पताल के डॉक्टरों ने उन्हें मृत घोशित कर दिया था। शुरुवाती रिपोर्ट्स में सिधार की मृत्यू का कारण हार्ट अटेक बताया गया है। हालंकि उनका पोस्ट मार्टम भी किया गया है। फाइनल रिपोर्ट में ही मृत का कारण पता चलेगा। बता दें कि सिधार शुकला ने बीती रात कुछ दवाईया ली थी जिसके बाद वो सो गए थे लेकिन सुभा नहीं उठे और इसी के बाद उन्हें अस्पताल ले जाए गया था। ये दवाईयां किस चीज की थी और इनका क्या रियक्शन हुआ इन सभी सवालों का जवाब अभी मिलना बाकी है। चालिस साल के सिधार शुकला ने बालिका वधू सीरियल में अपनी पहचान बनाई। वो बॉलिवुड फिल्मों में भी काम कर चुके थे और इसी साल उन्होंने OTT पर भी डेब्यू किया था। बिग बॉस 13 के अलावा सिधार शुकला ने खत्रों के खिलारी भी जीता था। सिधार शुकला की फीमेल फैन फालोविंग काफी ज्यादा थी। बिग बॉस जीतने के बाद सोशल मीडिया पर भी वो लगातार चाय हुए थे। फिटनेस फ्रीक रहे सिधार शुकला की इस तरहां अचानक मौत से हर कोई हैरान है। फिलाल अभी के लिए बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो पर लाइक का बटन जरूर दबाएं और इस चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें।